isometric champ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम मोहित शर्मा है। आज हम ऑर्थोग्राफिक का एक नया क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं। आज का ये क्वेश्चन हम लोग Third angle projection में सॉल्व करेंगे। तो पहले देख लेते हैं इसका टॉप कहाँ बनेगा, फ्रंट कहाँ बनेगा और साइड कहाँ बनेगा। दोस्तों ये बात मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता रखी है कि Third angle projection में कोई भी चीज़ चेंज नहीं होती है। आप देख सकते हैं कि इसकी लंबाई 80 एम है और इसकी लंबाई 40 एम है। तो दोस्तों ये बात मैंने आपको पहले ही वीडियो में बता रखी है कि जो भुजा सबसे लंबी होती है हम उसी को फ्रंट मानते हैं। आप देख सकते हैं कि इसकी लंबाई 80 एम है, मतलब हम इसी को फ्रंट मानेंगे। इसकी लंबाई 40 एम है, मतलब हम इसी को साइड मानेंगे और इसका टॉप हम ऊपर ही मानेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं कि इसका फ्रंट दाएं तरफ बना हुआ है, मतलब हम इसका फ्रंट यहाँ बनाएंगे, साइड इसका यहाँ बनेगा और टॉप इसका फ्रंट के ऊपर ही बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग फ्रंट बनाएंगे। फ्रंट बनाते समय हम ऑब्जेक्ट को यहाँ से देखेंगे। फ्रंट व्यू बनाते समय आपको एक तो ये दिखाई देगा, एक तो ये दिखाई देगा, और जिस तरह से आपको ऊपर वाला रेक्टेंगल दिखाई दे रहा है वैसे ही आपको नीचे वाला रेक्टेंगल भी दिखाई देगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग ऊपर वाला रेक्टेंगल बनाएंगे। अब इसका साइज़ कितना है, तो दोस्तों इस बात का ध्यान देना कि इसके इतने की लंबाई 15 एम एम है, लेकिन इसके इतने की लंबाई 10 एम एम है। हमको खाली इतने का ही साइज़ चाहिए, मतलब हमको 15 में से 10 एम घटाना होगा, जिसकी वैल्यू आ जाएगी 5 एम, मतलब इसकी हाइट 5 एम है। आप देख सकते हैं कि इसकी लंबाई 80 एम है। तो चलिए 80 बाय 5 का एक रेक्टेंगल बॉक्स बना लेते हैं। ये ऊपर वाला बन चुका है हमारा। अब हम ये वाला बनाएंगे। इसकी लंबाई ये रही 10 एम। तो पहले हम यह लाइन खींचेंगे। ये लाइन खींच ली हमने। अब ये इधर कितना आया हुआ है, तो आप देख सकते हैं ये इधर 15 एम एम ही आया हुआ है। तो चलिए हम इस 15 एम एम को इस लाइन के पैरेलल ही खींचते हैं। ये लाइन खींच ली हमने। अब ये नीचे कितना आया हुआ है, तो आप देख सकते हैं ये नीचे 30 एम ही आया हुआ है। ये लाइन खींच ली हमने 30 एम की। अब हम वापस इधर आ जाएंगे 15 एम एम। अब हम वापस नीचे आ जाएंगे 10 एम, ये रहा।
अब हम वापस इधर आएंगे। आप देख सकते हैं इसकी लंबाई 80 एम है। ये लाइन खींच ली हमने। अब हम यह लाइन खींचेंगे, इसकी लंबाई 10 एम है। अब हम वापस इधर आ जाएंगे 15 एम एम। अब हम यह लाइन खींचेंगे, इसकी लंबाई 30 एम है। अब हम वापस इधर आएंगे 15 एम एम। फाइनली अब हम इसको भी इससे जोड़ देंगे और ये जो लाइन एक्स्ट्रा हो गई है इसको भी हम इरेज कर लेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने एक्स्ट्रा लाइन इरेज कर ली है। अब जिस तरह से हमने ऊपर पाँच बाई अस्सी का एक रेक्टेंगल बॉक्स बनाया था, वैसे ही अब हम नीचे भी पाँच बाई अस्सी का एक रेक्टेंगल बॉक्स बना लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा फ्रंट व्यू पूरा बन चुका है, खाली हमको बीच वाला रेक्टेंगल बनाना बाकी है। तो दोस्तों अब ध्यान से देखना ये रेक्टेंगल कैसे बनेगा। ये वाली लाइन यहाँ से 25 एम की दूरी छोड़ के शुरू हुई है, इतने की दूरी 15 एम है और इतने की दूरी 10 एम है। तो हम ऐसा करेंगे कि यहाँ से 25 एम की दूरी पे एक हल्की सी लाइन खींच लेंगे। ठीक उसी तरह से ये वाली लाइन यहाँ से 25 एम की दूरी छोड़ के शुरू हुई है, तो हम यहाँ से भी 25 एम की दूरी पे एक हल्की सी लाइन खींच लेंगे। 25 एम यहाँ आ रहा है, ये पॉइंट लगा लिया हमने। ऐसे ही हम यहाँ से ही 25 एम की दूरी पे एक पॉइंट लगा लेंगे। 25 एम यहाँ आ रहा है, ये दूसरा पॉइंट भी लगा लिया हमने। तो दोस्तों अब ध्यान से देखना, यहाँ से हम एक लाइन खींचेंगे और इस लाइन को हम हल्का ही खींचेंगे। ऐसे ही हम यहाँ से भी एक हल्की लाइन खींचेंगे।
ये दोनों लाइन खींच ली हमने। तो दोस्तों अब ध्यान से देखना, ये वाली जो लाइन है ये ऊपर से पंद्रह एम एम छोड़ के बनी हुई है। तो हम ऐसा करेंगे कि ऊपर से पंद्रह एम एम छोड़ के एक पॉइंट लगा लेंगे। ऊपर से पंद्रह एम एम यहाँ आ रहा है, ये पॉइंट लगा लिया हमने। ऐसे ही अब हम नीचे से पंद्रह एम एम छोड़ के एक पॉइंट लगा लेंगे। अब हम स्केल को पहले वाले पॉइंट पे रखेंगे और वहाँ से एक लाइन खींचेंगे। और लाइन की लंबाई कितनी होगी तो दोस्तों आप देख सकते हो उसकी लंबाई तीस एम ही होगी, जो कि दूसरी लाइन की दूरी है। मतलब हमको दूसरे लाइन तक ही जाना है। ऐसी ही लाइन अब हम नीचे वाले पॉइंट से भी खींच लेंगे। अब हम इन दोनों लाइनों को भी डार्क कर लेंगे। तो चलिए अब हम इन एक्स्ट्रा लाइन को इरेज कर देते हैं और इनके प्रोजेक्शन ऊपर ले लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमने एक्स्ट्रा लाइन इरेज कर दी है और हमने इनके प्रोजेक्शन भी ऊपर ले लिए हैं। तो चलिए अब हम टॉप व्यू बनाते हैं। टॉप व्यू बनाने से पहले हमको ये देखना होगा कि हमको टॉप व्यू में क्या-क्या दिखाई देगा। टॉप व्यू बनाते समय हम ऑब्जेक्ट को ऊपर से देखेंगे। हमको एक तो ये दिखाई देगा, एक तो ये दिखाई देगा और ये जो नीचे तीन स्लॉट दिखाई दे रहे हैं उसको हम हिडन लाइन से बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम टॉप व्यू में चालीस बाय अस्सी का एक रेक्टेंगल बॉक्स बनाएंगे। सबसे पहले हम ये बेस लाइन खींचेंगे। ये लाइन खींच ली हमने। इसकी हाइट आपको चालीस एम दिख रही होगी, तो चलिए यहाँ से लेते हैं चालीस एम की हाइट। ये लाइन खींच ली हमने चालीस एम की। चलिए अब ऐसी लाइन दूसरे कोने से भी खींच लेते हैं। ये लाइन खींच ली हमने। फाइनली अब हम इन दोनों पॉइंट को भी आपस में जोड़ देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा चालीस बाई अस्सी का एक रेक्टेंगल बॉक्स बनके तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम ये वाला बनाते हैं। आप देख सकते हैं कि इसकी लंबाई यहाँ पे पाँच एम दे रखी है, तो हम ऐसा करेंगे कि ऊपर से पाँच एम की दूरी छोड़ के एक सीधी लाइन खींच लेंगे। यहाँ से पाँच एम यहाँ आ रहा है, यहाँ से पाँच एम यहाँ आ रहा है। तो चलिए अब हम इन दोनों पॉइंट को आपस में जोड़ देते हैं। ये लाइन जोड़ दी हमने, हमारा ये वाला बन चुका है और ये वाला भी बन चुका है। तो दोस्तों अब ध्यान से देखना, अगर आप इस डायग्राम को टॉप से देखोगे तो ये वाला स्लॉट आपको दिखाई नहीं देगा। ये वाला स्लॉट यहाँ से पंद्रह एम की दूरी पे बना हुआ है। तो हम ऐसा करेंगे कि यहाँ से पंद्रह एम की दूरी पे एक हिडन लाइन खींच लेंगे। दोस्तों इस बात का ध्यान देना कि हिडन लाइन का साइज़ सेम होना चाहिए, छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए। ये हिडन लाइन खींच ली हमने। ऐसे ही अब हम यहाँ से ही पंद्रह एम की दूरी छोड़ के एक हिडन लाइन खींच लेंगे।
ये हिडन लाइन भी खींच ली हमने। तो दोस्तों अब ध्यान से देखना, टॉप व्यू से आपको ये स्लॉट भी दिखाई नहीं देगा। तो चलिए अब हम इसको भी हिडन लाइन से बना लेते हैं। आप देख सकते हैं कि इसकी प्रोजेक्शन यहाँ जा रही है, मतलब एक हिडन लाइन यहाँ आएगी और दूसरी हिडन लाइन यहाँ आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये हमारा टॉप व्यू भी कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब हम टॉप व्यू की प्रोजेक्शन साइड व्यू की तरफ और फ्रंट व्यू की प्रोजेक्शन भी साइड व्यू की तरफ रोटेट कर लेते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि हमने टॉप व्यू की प्रोजेक्शन साइड व्यू की तरफ रोटेट कर लिया है और हमने फ्रंट व्यू की प्रोजेक्शन भी साइड व्यू की तरफ ले लिया है। अब हमारे साइड व्यू कितने बने हैं तो आप देख सकते हैं कि इस वाले की प्रोजेक्शन यहाँ आ रही है और इस वाले की प्रोजेक्शन यहाँ आ रही है, मतलब हमारा साइड व्यू इतने में ही बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। साइड व्यू में हम ऑब्जेक्ट को यहाँ से देखेंगे। साइड व्यू में एक तो ये दिखेगा, एक तो ये दिखेगा और एक ये दिखेगा। और जो ये वाला स्लॉट आपको दिखाई दे रहा है उसको हम हिडन लाइन से बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ऊपर वाला बनाएंगे। इसकी हाइट यहाँ से पंद्रह एम एम दी हुई है। आप देख सकते हैं कि इसकी हाइट इतने दूर में ही आ रही है, तो हम इसको डायरेक्ट डार्क कर लेंगे। इसकी लंबाई आपको चालीस एम एम दिख रही होगी, तो हम इसको यहीं तक लेके जाएंगे। अब इसकी हाइट आपको दस एम एम दिख रही होगी। आप देख सकते हैं इसकी प्रोजेक्शन यहीं आ रही है, तो हम इसको यहीं तक डार्क करेंगे। अब ये इधर कितना आया हुआ है तो आप देख सकते हैं ये इधर पाँच एम पहले रुक गया है। पाँच एम पहले की प्रोजेक्शन ये दिख रही है आपको, मतलब हमको इस पॉइंट तक ही आना है। अब हम वापस ऊपर चल जाएंगे पाँच एम। फाइनली अब हम इसको भी इससे जोड़ देंगे। हमारा ये वाला बन चुका है। तो चलिए अब हम ये वाला बनाते हैं। इसकी हाइट यहाँ पे तीस एम दी हुई है। अगर आप फ्रंट व्यू में देखोगे तो आप पाओगे कि इसकी हाइट यहाँ से यहाँ तक है, मतलब हमको यहीं तक डार्क करना है। ऐसे ही हम ये वाली लाइन भी डार्क कर लेंगे। अब हम ये वाली लाइन भी खींच लेंगे। अब इसकी लंबाई आपको पंद्रह एम एम दिख रही होगी। ये लाइन खींच ली हमने पंद्रह एम एम की। अब ये इधर पाँच एम आया हुआ है। अब ये वापस ऊपर पाँच एम ही गया हुआ है।
इसकी लंबाई आपको पैंतीस एम दिख रही होगी। अब पैंतीस एम कैसे, तो आप देख सकते हैं इसकी टोटल लंबाई चालीस एम है, लेकिन ये पाँच एम पहले रुक गया है। ये लाइन खींच ली हमने। फाइनली अब हम इन दोनों पॉइंट को भी आपस में जोड़ देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा ये वाला बन चुका है। तो दोस्तों अब ध्यान से देखना, अगर आप इस सब्जेक्ट को यहाँ से देखोगे तो ये बीच में स्लॉट है, ये आपको दिखाई नहीं देगा, इसलिए हम इसको हिडन लाइन से बनाएंगे। अब हम लोग हिडन लाइन कहाँ खींचेंगे, तो आप देख सकते हैं इसकी प्रोजेक्शन यहीं आ रही है, मतलब हम लोग हिडन लाइन यहीं खींचेंगे। ऐसे ही हिडन लाइन हम यहाँ से भी खींच लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये हमारा साइड व्यू भी कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें से कुछ एक्स्ट्रा लाइन इरेज कर लेते हैं और इसमें कुछ डायमेंशन भी शो कर देते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ कुछ डायमेंशन शो कर दिया है, या मैंने टॉप फ्रंट और साइड भी लिख दिया है। अब इस बात को कैसे डिसाइड करें कि ये डायग्राम हमारा सही बना है या गलत, तो मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया था कि टॉप व्यू का बेस फ्रंट व्यू के बेस के बराबर होता है, फ्रंट व्यू की हाइट साइड व्यू की हाइट के बराबर होती है और जो साइड व्यू का बेस होता है वो हमारे टॉप व्यू की हाइट के बराबर होता है। आप देख सकते हैं तीनों मैच कर रहे हैं, इसका मतलब ये डायग्राम हमारा हंड्रेड परसेंट सही है। यहाँ नीचे मैंने दो लाइनें लिखी हैं, ये दोनों इंपॉर्टेंट लाइन है। पहला, all dimensions are in M M, ये डायमेंशंस हमने एम एम में लिए हैं इसलिए ये लाइन लिखनी इंपॉर्टेंट होती है। दूसरा, Third angle projection, ये डायग्राम हमने Third angle projection में बनाया इसलिए हम Third angle projection लिख रहे हैं। अगर यही डायग्राम हम First angle projection में बनाते हैं First angle projection लिखते हैं।
उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी
और अगर आपको अभी भी इस टॉपिक में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।
तो मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।